सभी साथियों को नमस्कार, स्वागत करती हूँ आप सभी का UPSC UTKARSH में। रिवीजन नाम तो बड़ा छोटा सा है पर सबसे ज़्यादा कारगर है अगर हम बात करें यूपीएससी एग्जामिनेशन को कॉन्कर करने में। देखो, रिवीजन हर टॉपर कहता है, हर टीचर कहता है, हर बार आप यही सुनते हैं कि रिवीजन करो, revision is the key to success in this examination. पर आप क्या करते हैं, आप एक कान से सुनते हैं, दूसरे कान से निकाल देते हैं। अब ये टाइम आ गया है डिप्रेस होने का, है ना? ये सीज़न डिप्रेशन का होता है कि नहीं? घबराइए नहीं, मैं आपको डिप्रेस करने नहीं आई हूँ, डिप्रेशन से निकालने आई हूँ। फरवरी में और मार्च में जैसे ही जैसे यूपीएससी करीब आने लगता है, आ जाता है डिप्रेशन कि भाई अब तो मई में एग्ज़ाम है ना, हमने कोई टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन की, हमने टेस्ट सीरीज़ अगर ज्वाइन की तो हमने रिवीजन नहीं किया, हमें अभी तक ये ही नहीं पता है कि किस तरह से अपने रिवीजन स्ट्रैटेजी को या रिवीजन प्लान को कंटिन्यू करना है। ये सारी चीज़ें अगर हमें पता नहीं तो हमें क्या करना पड़ता है, हमें जाना पड़ता है उस दुख के अंबार में कि अब शायद नहीं हो पाएगा, अगले साल देखेंगे। और ये अगले साल करते करते आपका पैशन मरने लगता है। पैशन कि हमें यूपीएससी का एग्ज़ाम क्लियर करना है। कुछ बच्चे होंगे जिन्होंने सब कुछ पढ़ लिया होगा एक बार दो बार, पर अब क्या करना चाहते हैं, वो सोच रहे हैं कि एक रिवीजन प्लान मिल जाए हमको और हमें पता चल जाए कि किस तरह से स्ट्रैटेजाइज करना है। तो उन स्टूडेंट्स की मैं हेल्प करने आई हूँ। जैसे कि आपको पता ही है कि यूपीएससी का एग्ज़ाम पोस्टपोन हो गया है। कुछ बच्चे खुशी खुश थे, बहुत ज़्यादा खुश थे कि अरे वाह, अतिरिक्त बीस दिन मिल गए। कुछ बच्चे दुखी थे कि मेंस के लिए अब कम टाइम मिलेगा। कुछ बच्चे दुखी इसलिए भी थे कि करंट अफेयर्स अब एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ेगा, अभी तक तो हम मार्च एंड तक पढ़ रहे थे, अब शायद अप्रैल के पहले दस पंद्रह दिन और देखना पड़ेगा। ये सारे सवाल आपके मन में आ रहे होंगे, ये सारी चीज़ें जो मैंने कही आपने ज़रूर कहीं ना कहीं फील की होगी। पर आज मैं आपको एक रामबाण इलाज दूंगी जिनको अपने ऊपर अभी डाउट हो रहा है कि किस तरह से रिवीजन करना है, कैसे प्लानिंग करनी है, उनके लिए मैं आप आज आपको बताऊंगी कि किस तरह से आपको रिवीजन की पूरी स्ट्रैटेजी बनानी है। ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ तो ये ध्यान रखना है कि प्रीलिम्स के लिए है ये स्पेसिफिकली, क्योंकि हम प्री के लिए ज़्यादा देख रहे हैं, तो प्रीलिम्स के लिए जो मैं आपको रिवीजन स्ट्रैटेजी बताऊंगी उसको मद्देनज़र रखते हुए हर चीज़ आपको समझनी होगी। प्रीलिम्स में कुछ पैटर्न होता है, पैटर्न समझते हैं कि एक सेट अंडरस्टैंडिंग आ रही है पिछले कुछ सालों से, बहुत सालों से, कि ये कुछ सब्जेक्ट हैं, अगर इस पे तुम्हारी मजबूत पकड़ है तो प्रीलिम्स भी तुम्हारी जेब में आ जाएगा। अब इसमें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण सब्जेक्ट जो मैं पहले लिखने वाली हूँ, आप समझ गए होंगे, पॉलिटी है। पॉलिटी पूरे यूपी एग्जाम, यूपीएससी एग्जामिनेशन का किंग माना जाता है। पॉलिटी अगर कब्जे में है, पॉलिटी अगर आपने रिवीजन कर लिया है, पॉलिटी के अनुच्छेद जो कि रेलेवेंट है करंट अफेयर्स के मद्देनज़र, और अन्य चीज़ों के मद्देनज़र आपने अगर इसे कंप्लीट कर दिया है तो यूपीएससी का एग्जामिनेशन प्रीलिम स्पेसिफिकली दूर नहीं है। पॉलिटी से हर साल प्रीलिम्स में 20 प्लस क्वेश्चंस देखे गए हैं on an average, 20 plus question बना के दे रहा है, directly indirectly on an average कह रही हूँ, यानी कि पिछले 5 से 8 साल का एवरेज अगर, अगर आप निकालेंगे तो 20 क्वेश्चन बन जा रहे हैं। कभी 25 बनते हैं, कभी 15 बनते हैं, पर पॉलिटी पे पकड़ होनी चाहिए। उसके बाद जो दूसरा किंग आ चुका है वो है हिस्ट्री का। हिस्ट्री भी एक तरह से आपको परेशान कर सकता है। स्पेसिफिकली हमने देखा है कि शुरुआत में तो मॉडर्न हिस्ट्री से बहुत क्वेश्चंस आ रहे थे, बीच में थोड़े घटे, एवरेज आया, मध्य स्तर पर चले गए, फिर एंशिएंट से इन्होंने क्वेश्चन पूछना शुरू कर दिया, फिर बीच में मिडीवल से भी पूछना शुरू कर दिया। तो ये पता है आपको, जब भी करंट अफेयर्स किसी सब्जेक्ट का बहुत उच्च तरह से चल रहा होता है, बार बार रिपीट हो रहा होता है, रिकरिंग हो रहा होता है, तो उसमें समझ जाना चाहिए कि यहाँ हिस्ट्री से संबंधित कोई क्वेश्चन आ सकता है। तो हिस्ट्री को आपको तीन पार्ट में खुद ही डिवाइड करना होगा। एक तो रहेगी आपकी एंशिएंट हिस्ट्री, ए एच, एक होती है मिडीवल हिस्ट्री और एक होती है मॉडर्न हिस्ट्री। तो ये इस तरह से आपको विभाजन करना होता है जब भी आप रिवीजन करेंगे, ठीक है। आपको ये समझना होगा कि कब आपको क्या पढ़ना है, वो भी मैं आपको बताऊंगी। फिर उसके पॉलिटी के बाद हिस्ट्री, हिस्ट्री के बाद आपको क्या लेके चलना है अपने साथ, हिस्ट्री के साथ लेके चलना है ज्योग्राफी। इसमें भी आप देख सकते होंगे कि पिछले कुछ सालों में ज्योग्राफी ने क्वेश्चंस, यूपीएससी ने क्वेश्चंस ज्योग्राफी से संबंधित बढ़ा दिए हैं। ऑन एन एवरेज 12 से 15 क्वेश्चन से 18 समझ लीजिए, 18 लिख देती हूँ, बेटर रहेगा, क्वेश्चंस यूपीएससी ज्योग्राफी से पूछ सकता है। इसमें आपको किस तरह से रिवीजन करना है वो भी बताऊंगी। ज्योग्राफी अगर कोई बच्चा सोचता है कि सिर्फ और सिर्फ स्टैटिक है तो वो गलत सोच रहा है, सॉरी, क्योंकि ज्योग्राफी क्या है आपकी, ज्योग्राफी एल नीनो से संबंधित हो सकती है, एनवायरनमेंट से संबंधित हो सकती है, भले ही एनवायरनमेंट अब एक अली, अलग अपनी छवि बना चुका है एक सब्जेक्ट के तौर पे, फिर भी ज्योग्राफी भी एनवायरनमेंट से किसी ना किसी तरह से जुड़ के पूछ लिया जाता है। तो ज्योग्राफी भी बहुत ज़्यादा हेविली एनवायरनमेंट बेस्ड हो चुका है। तो पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, उसके बाद आती है एनवायरनमेंट। एनवायरनमेंट में अगर आप सोच रहे हैं कि बहुत ही आसान सब्जेक्ट है ये और इसको तो हम आराम से कॉन्कर कर लेंगे, ठीक है, अच्छी सोच है, पर इसमें कुछ चीज़ें हैं जो अभी अभी डेवलप हुई हैं, जैसे conference of parties C O P twenty eight जो हुआ था उससे संबंधित क्वेश्चन आ सकता है। एनवायरनमेंट कैसे रिवाइज करना है वो भी बताया जाएगा। एनवायरनमेंट इस टाइम, इस समय प्रीलिम्स के लिए इतना ज़्यादा ज़रूरी है, मतलब मैं आपको बता नहीं सकती कितना, फिर भी बताऊंगी। देखो, एनवायरनमेंट इसलिए इतना ज़रूरी है इस समय क्योंकि भारत क्या चाह रहा है, ग्रीन एनर्जी, क्लीन एनर्जी, कि हम वित्तीय स्थिति अपनी सुधार लें पर साथ ही साथ हम अपने आसपास के पर्यावरण को किसी प्रकार की हानि ना पहुंचाएं। तो एनवायरनमेंट भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो गया है। दूसरी चीज़, इंडिया ने बहुत सारे प्रॉमिसेस किए हैं कि हम क्या-क्या कर सकते हैं, हमें नेट ज़ीरो बनना है 2070 तक। तो नेट ज़ीरो क्या है और किस प्रकार से बनना है, इसके लिए क्या कर रहा है भारत, बहुत सारे कदम उठा रहा है, रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ जा रहा है, आत्मनिर्भरता ला रहा है, हाइड्रोकार्बन्स खुद ही खोजने की कोशिश कर रहा है, दूसरी कंट्रीज़ पर अपनी इंपोर्ट डिपेंडेंस कम कर रहा है, इतनी सारी चीज़ें कर रहा है। इस वजह से एनवायरनमेंट से आप अच्छे खासे बारह, दस से बारह क्वेश्चन या बारह से पंद्रह क्वेश्चन एक्सपेक्ट करते हैं कि इतने आ सकते हैं। और इसमें मैं आपको बताऊं, ये करंट भी इसी में इंक्लूडेड करके बता रही हूँ कि करंट भी आ सकता है। हिस्ट्री से भी आपको करंट एंड स्टैटिक पोर्शन से अच्छे खासे दस क्वेश्चन मिल सकते हैं, दस से पंद्रह क्वेश्चन मिल सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से बैलेंस आपका बनता है और ये एवरेज हमने एक्सपेक्ट किया है और एक्सपेक्ट करते हैं नियर फ्यूचर में भी। उसके बाद आ जाता है साइंस एंड टेक। अब स्टूडेंट्स पूछते हैं साइंस एंड टेक कैसे पढ़ें, कौन सी किताब ऐसी खरीद लें जिसमें साइंस एंड टेक का रामबाण इलाज हो। मैं आपको बताती हूँ साइंस एंड टेक का रामबाण इलाज। साइंस एंड टेक का सबसे ज़्यादा महत्व प्रीलिम्स तक ही रहता है और प्रीलिम्स में इस प्रकार से इसका महत्व है कि इसका भी विभाजन हुआ है। विभाजन यानी कि साइंस एंड टेक अगर मैं मुझसे कोई पूछे तो मैं बताऊंगी, देखो भैया तुमको सबसे पहले इसमें देखना है कि स्पेस रिलेटेड क्या मिशंस हैं। अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में इतनी सारी चीज़ें आ गई हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में कुछ नया नवाचार अगर आ रहा है गूगल डीप माइंड के द्वारा, ओपन एआई ने कुछ अगर बनाया है, हमने खुद कुछ अगर ऐप्स डेवलप किए हैं, तो ये सारी चीज़ें आएंगी। उसके बाद डिजीज़ेस, बीमारियां फैल रही हैं जो, या कोई नया फंगस ने कोई नया वायरस हमारे सामने आया है, उसके लिए हमने कोई वैक्सीन, कोई ड्रग्स, कोई किसी प्रकार की वैक्सीन विकसित कर रहे हैं, किसी प्रकार की मेडिसिन विकसित कर रहे हैं, तो वो हो गया। उस ये अभी मैं सब आपको धीरे धीरे करके बताऊंगी। उसके बाद देख लेंगे डिफेंस से रिलेटेड भारत क्या क्या कर रहा है। तो ये तो हाईली करंट अफेयर्स है, मतलब ये पूरा का पूरा करंट अफेयर्स पे निर्भर करता है। और इससे भी आप दस क्वेश्चन, आठ से दस क्वेश्चन अब एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आठ से बारह मैं एक एवरेज लेके चल रही हूँ। पॉलिटी हो गया, हिस्ट्री, Geography, environment, science and tech, इसमें आपका जनरल साइंस भी आता है, ठीक है। और जनरल साइंस किस प्रकार से आएगा, हमेशा ज़्यादातर बायोलॉजी या फिजिक्स, यहाँ पे आपको दो कॉन्सेंट्रेशंस रखने हैं। मैं आपको ये भी बताऊंगी कि एनसीईआरटी इस समय कैसे हैंडल करते हैं, उसके बारे में भी सारी जानकारी देंगे। तो आपके ये मोटा-मोटी कुछ सब्जेक्ट्स हैं, polity, history, geography, environment, science and technology, उसके बाद इन्हीं से संबंधित आपके करंट अफेयर्स। एक एक करके एक दो सब्जेक्ट्स और एक्स्ट्रा मैं आपको बताऊंगी जिस पे आपको ध्यान देना है। जैसे पॉलिटी के साथ ही आपका गवर्नेंस है और इसी में आपका हम इंटरनेशनल रिलेशंस भी जोड़ते हैं, बट इंटरनेशनल रिलेशंस कैसे रिवाइज करना है उसके लिए भी मैं आपको बताऊंगी। वैसे ही, अ, उत्कर्ष, UPSC UTKARSH पे आपको सारी क्लासेस जो हमने रिवीजन क्लासेस रखी हैं वो मिल जाएंगी आपको हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप देख लीजिएगा, लाइव सेक्शन में भी मिल जाएगी और प्लेलिस्ट में भी जाके मिल जाएगी। कोई भी स्टूडेंट अगर पहली बार हमसे जुड़ रहे हैं तो उनसे एक्सपेक्ट करती हूँ कि UPSC UTKARSH का टेलीग्राम खुद का चैनल है हमारा UPSC UTKARSH के नाम से, उस पर ज़रूर अपने आप को रजिस्टर कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि उस पर डेली करंट अफेयर्स की आपको पीडीएफ और अदर रिलेटेड जो भी हम क्लासेस लेते हैं उसके पीडीएफ आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमें देखनी है। अब बना लो प्लान, प्लान कैसे बनाना है वो ध्यान देने की ज़रूरत है। हाँ, इकोनॉमी भी आपको मैं बताऊंगी, सब कुछ इसमें ऐड करके बताऊंगी। इकोनॉमी भी एक अलग से सब्जेक्ट बन चुका है, ऑफ कोर्स काफ़ी रिस्पेक्टेबल सब्जेक्ट है। और इकोनॉमी में भी दो चीज़ें आपको ध्यान देनी होती हैं। इकोनॉमी, एक तो इंडियन इकोनॉमी से बहुत सवाल आते हैं, इंडियन इकोनॉमी, और फिर हो जाता है world economy. World economy. International relations से बेसिकली आपको मैप बेस्ड क्वेश्चन मिल सकते हैं और कोई ट्रीटी हो रही है तो उससे रिलेटेड क्वेश्चंस मिल सकते हैं। इतनी सारी चीज़ें आपको इधर दिख जाएंगी। तो इसमें आपको मैप बेस्ड क्वेश्चन देखने होंगे जो हर साल यूपीएससी तीन से चार तो पूछ ही ले रहा है आजकल, तीन से चार क्वेश्चन इसके बन जा रहे हैं। और अगर बात करें ट्रीटीज़ या कोई इवेंट्स की तो इसमें भी आपको थ्री टू फाइव क्वेश्चंस मिलने की संभावना है। बात करते हैं Indian economy, world economy. Economy as a subject से अब इकोनॉमी का भी पर्सपेक्टिव बढ़ गया है। On an average, on an average बारह से, अ, पंद्रह से बीस क्वेश्चन आपको दिख सकते हैं।
तो ये हमारा मोटा मोटी क्या बोल सकते हैं कि एक तरह का जीएस का प्लान है। जो बच्चे सीसैट से डरे हुए हैं, आप डरे हुए हैं तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि सीसैट डरावना हो चुका है। पहले सीसैट उतना ज़्यादा जेंटल हुआ करता था, सबको लगता था कि सीसैट हम आसानी से निकाल लेंगे, पर आज सीसैट का हाल वो नहीं है, आज सीसैट अलग हो चुका है। तो सीसैट की प्रिपरेशन अगर जिन बच्चों ने अभी तक शुरू नहीं की है तो प्लीज़ सीसैट की प्रिपरेशन भी करना शुरू कर दें, इसका भी एक प्लानर बताएंगे। सीसैट में अगर आपको लगता है कि आप मैथ्स को इग्नोर कर सकते हैं तो भूल जाइए कि सीसैट आपका क्लियर होगा। सच बता रही हूँ, भले क्वालिफाइंग पेपर है पर सीसैट आपको ध्यान में रखना है और इंग्लिश आपको ध्यान में रखनी है। फिर डिसीजन मेकिंग के भी क्वेश्चंस आ जाते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं आते हैं compare to maths and English, फिर भी इस पे ध्यान आपको देना पड़ेगा। तो चलिए पहले तो हम जान लेते हैं कि ये सब्जेक्ट्स जो मैंने आपको बताए हैं, अभी आपके पास सेवेंटी डेज़ का एक बफर है, काफ़ी बफर है, अप्रैल मई तक का टाइम है। सेवेंटी डेज़ इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि होली में तो तुम लोग पढ़ोगे नहीं, मुझे पता है। जो सीरियस एस्पिरेंट्स हैं वो डेफिनेटली पढ़ेंगे, पर अगर मैं बात करूँ उन एस्पिरेंट्स की जो सोच रहे हैं कि चलो दे के देख लेते हैं, तो आपके लिए मैं सेवेंटी डेज़ का बफर दे रही हूँ। और इन्हीं सेवेंटी डेज़ में आपको अपने आप को इस तरह से प्रिपेयर कर लेना है कि यूपीएससी का प्रीलिम्स निकल जाए, मेंस उसके बाद अलग जिम्मेदारी होगी। एक बार प्रीलिम्स निकल गया तो मेंस और भयानक इसलिए हो जाता है क्योंकि अब आपको आंसर राइटिंग करनी पड़ेगी। पर फिर भी पता है मेंस मैं इसलिए कंपैरेटिवली ईजी मानती हूँ। ईजी क्यों मानती हूँ? क्योंकि उसका एक सेट सिलेबस होता है, उसका एक सेट पैटर्न बन चुका है कि सिलेबस दिया है और इसी में से आएगा। प्रीलिम्स में हर जगह सिलेबस में एटसेट्रा एटसेट्रा आदि आदि लिखा है। अब आदि में बहुत क्वेश्चन आ सकते हैं। अब आदि में आपको पहले यूपीएससी स्पोर्ट्स से क्वेश्चन नहीं पूछता था, अब वो स्पोर्ट्स से भी क्वेश्चन पूछने लगा है। पहले यूपीएससी बहुत ज़्यादा डेटा स्पेसिफिक नहीं हुआ करता था, अब वो डेटा स्पेसिफिक भी होने लगा है। तो हाँ, चीज़ें बदल रही हैं, पर आपको भी उसी के साथ बदलना पड़ेगा। तो सत्तर डे का डे का आपका पूरा बफर सिस्टम है और इसी बफर में आपको चलना है। किस प्रकार से चलना है वो पहले देख लीजिए। देखिए सत्तर दिन, सत्तर दिन है तुम्हारे पास, ठीक है। और इस सत्तर दिन को अच्छे से जिसने मैनेज कर लिया उसका प्रीलिम्स क्लियर, और ये सच बात है। सबसे पहले पॉलिटी और मॉडर्न हिस्ट्री आप उठा सकते हैं फॉर रिवीजन। मैं रिवीजन पर्पस की बात कर रही हूँ, ये रिवीजन पर्पस के लिए है, ठीक। पॉलिटी और मॉडर्न हिस्ट्री, और हमेशा एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जो सब्जेक्ट कठिन होना उसको सबसे पहले उठाना, कठिन हो और उसका वेटेज प्रीलिम्स में ज़्यादा हो। जनरली स्टूडेंट्स के लिए पॉलिटी और मॉडर्न हिस्ट्री कठिन सब्जेक्ट्स में आता है, आपके लिए दूसरा हो सकता है। अगर आप इस प्लानर के साथ चलेंगे तो मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से आपको लिंक करना है। तो पॉलिटी अगर रिवीजन की बात आए तो एक स्टैंडर्ड बुक जो आपकी बहुत फेमस है वो स्टैंडर्ड बुक आप ले सकते हैं।
ये उन बच्चों के लिए जिन्होंने एनसीईआरटी पढ़ ली है। अगर आपने एनसीईआरटी दो बार पढ़ ली है then it's all good. अगर आपने एनसीईआरटी नहीं पढ़ी है, दो बार एक बार भी पढ़ ली है और उसे हाईलाइट कर लिया है, बस आपको एक दिन का मैं टाइम देती हूँ, बस एक दिन का, उसमें आपको पूरी जो एनसीईआरटी, वैसे पॉलिटी में एनसीईआरटी ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होती हैं, उसमें स्टैंडर्ड बुक इस्तेमाल होती हैं, ठीक है। और इसमें मॉडर्न हिस्ट्री है, मॉडर्न हिस्ट्री की एनसीईआरटीज पढ़नी फिर से एक बार ज़रूरी है, रिवीजन मोड में, रिवीजन मोड में आपको करना होगा ये, ठीक। हमेशा पॉलिटी और मॉडर्न हिस्ट्री साथ में इसलिए लेके चलते हैं कि जैसे ही मुग़ल एम्परर औरंगज़ेब की डेथ हुई 1707 में, उसके पहले धीरे धीरे यूरोपियंस अपना पैर यहाँ पसारने लगे थे भारत में। तो किस प्रकार से battle of Buxar, battle of Plassey, इसने जन्म दिया सेल्फ रेगुलेटिंग एक्ट्स को, कितना ज़्यादा कॉन्फिडेंस आ गया इसके बाद ब्रिटिश के अंदर कि हम यहाँ पे अब परमानेंट पैठ बना सकते हैं, ये आपको इंटरलिंक करके पढ़ना होगा। तो जब, जब भी पॉलिटी उठाएं सीधे सीधे उसको मॉडर्न हिस्ट्री से, और एक दिन में आपको दो सब्जेक्ट रिवीजन जरूर करने पड़ेंगे। अब ज़्यादा टाइम आपके पास नहीं बचा है क्योंकि अब आ गया है वॉर मोड पे आने का। आप अपने ही अगेंस्ट एक वॉर पे रहेंगे और मैं एक्सपेक्ट करती हूँ हर बच्चे से कि मिनिमम एट आवर्स टू टेन आवर्स आपको डेली देना पड़ेगा। अगर आप सच में नहीं दे रहे हैं मिनिमम एट टू टेन आवर्स तो आप अपने आप को बेवकूफ़ बना रहे हैं, मैं वा-, वादा करती हूँ इसका, क्योंकि आपको छः घंटे तो इन दोनों को प्रॉपर रिवीजन में ही देने हैं। और ये जो प्लानर होगा ये सिर्फ और सिर्फ सात दिन का होगा, तो सेवेंटी में से सात दिन आपको इसको देने पड़ेंगे। ये बड़े सब्जेक्ट्स हैं और अगर इससे कम में कर ले रहे हैं तो और अच्छी बात है। तो सेवन डेज़ का ये प्लानर रहेगा। एनसीईआरटीज़ आपको सिक्स्थ टू ट्वेल्थ इसमें दोनों पढ़ लेनी है। फिर से जो आपने स्टैंडर्ड बुक्स ली होंगी उस पर प्रॉपर मार्किंग अगर आपने कर ली है हाईलाइट की तो इन्हीं सात दिन में होगी। और सात दिन के अंदर आपको सिर्फ पॉलिटी और हिस्ट्री नहीं पढ़नी है, मॉडर्न हिस्ट्री, इसमें आपको हर दूसरे या तीसरे दिन एवरी टू या थ्री डेज पे आपको एक टेस्ट भी लगाना है। टेस्ट सीरीज़ से ले लो, टेस्ट सीरीज़ ज़रूरी है इस टाइम तो बहुत ज़रूरी है। अब कुछ बच्चे सोच रहे होंगे टेस्ट सीरीज़ लेके करना क्या है, इससे पता चल जाएगा कि हमारा एग्ज़ाम में सिलेक्शन होगा कि नहीं। देखो, इससे बिल्कुल नहीं पता चलने वाला है कि तुम्हारा एग्ज़ाम में सिलेक्शन होगा कि नहीं। मैंने बहुत स्टूडेंट्स को देखा है जिन्होंने टेस्ट सीरीज़ में अच्छा नहीं परफॉर्म किया है फिर भी उनका सिलेक्शन हो गया, और जिन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है उनका सिलेक्शन रेयरली नहीं होता है।
क्यों इस वजह से ये क्यों होता है? क्योंकि टेस्ट सीरीज़ सिर्फ आपको ये बता सकती है कि आपके कमज़ोर टॉपिक्स कौन से हैं। अगर मान लो मैंने एंग्लो मराठा वॉर के बारे में पढ़ा था, मैंने टेस्ट सीरीज़ लगाई, पर वही मेरा सबसे कमज़ोर टॉपिक निकला क्योंकि मैं उसके क्वेश्चंस नहीं कर पा रही हूँ। तो मैं अब अर्ली ऑन समझ जाऊँगी कि ये एरिया अभी तक मैं ठीक से नहीं पढ़ पाई हूँ या रिवीजन नहीं हुआ है। तो ये टेस्ट सीरीज़ आपको बताती है, एक वार्निंग देती है कि इसको जाके पढ़ लो। अब जो टेस्ट सीरीज़ तुम हर दूसरे तीसरे, अब तो टाइम आ गया है कि हर तीसरे दिन तो लगाना ही है टेस्ट सीरीज़, ठीक है। तो इसमें आपको पॉलिटी, मॉडर्न हिस्ट्री कंप्लीट करना है, रिवीजन करना है पूरा सात दिन के अंदर। आप इसको दो जैसे दो समझ, दो वर्गीकरण इसका दो तक, प्रकार से कर सकते हैं। एक तो या तो टॉपिक बेस कर लो, ठीक, टॉपिक वाइज कर लो कि आज मुझे दस टॉपिक ख़त्म करने हैं, कल मुझे पंद्रह टॉपिक ख़त्म करने हैं, दस टॉपिक किसके, दस टॉपिक किसके। और शाम होते होते क्या करना है कि एक टेस्ट सीरीज़ आपको लगानी पड़ेगी, ठीक है। टेस्ट सीरीज़ नहीं लगाओगे, हर दिन नहीं, हर दूसरे या तीसरे दिन। तो अभी फर्स्ट मान लो आज कल से तुम बैठोगे तो कल तुम पहले क्या करोगे, पॉलिटी उठाओगे, मॉडर्न हिस्ट्री उठाओगे, पॉलिटी के टॉपिक्स एक पेज पे लिख लोगे कि आज मुझे इतनी तरह इतने टॉपिक्स कवर करने हैं, और वो टॉपिक्स कवर करने हैं जो हाई वैल्यू हैं, जो बहुत ज़्यादा आपके एग्जाम में आ सकते हैं। इसमें सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट पार्लियामेंट रहेगा, पासिंग ऑफ the bills रहेगा, प्रेसिडेंट रहेगा, गवर्नर रहेगा, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स रहेगा। इस तरह के हाई वैल्यू टॉपिक्स जो कि बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहे हैं, करंट में रहे हैं, उनको पहले आप उठाइएगा। फिर मॉडर्न हिस्ट्री आ जाती है। मॉडर्न हिस्ट्री सुबह आप हमेशा फ्रेश माइंड रहेगा, पॉलिटी से ही शुरू करना है। फिर मॉडर्न हिस्ट्री थोड़ी देर बाद आपको शुरू कर देना है, जैसे ही आपने टॉपिक्स ख़त्म किए। दूसरी चीज़ ये ध्यान रखनी है, अपने आप को ओवर अचीवर नहीं बनाना है कि मैंने बीस टॉपिक कल के लिए रखे हैं, ऐसा कभी नहीं हो सकता। ये तो बिल्कुल आप अपने आप को बेवकूफ़ बना रहे हैं या फिर अपने आप को फेलियर के लिए पहले से ही सेट कर दे रहे हैं, और उसके बाद पता है क्या होगा, बीस नहीं कर पाएंगे तो आपके मन में दुख होने लगेगा। तो शुरू करिएगा दस टॉपिक से, और दस टॉपिक रिवीजन मोड में बहुत ईजिली हो जाते हैं। ये उन बच्चों के लिए जिन्होंने दो बार कम से कम पढ़ लिया होगा और जिन्होंने बिल्कुल आज तक तैयारी नहीं की है, कभी छुआ ही नहीं है बुक, कभी देखा ही नहीं, कभी जानते नहीं, अभी आपका टाइम नहीं आया है। आपका टाइम दो हज़ार पच्चीस के लिए, मैं झूठ नहीं बोलूँगी। ये एग्ज़ाम रिस्पेक्ट उन्हीं की करता है जिन्होंने पूरे साल इसको उतनी ही इज्जत दी हो, डेढ़ साल। ऐसे ही किसी को भी नहीं बना दिया जाता है। आईएएस आईपीएस बहुत मेहनत लगती है बेटा, और जो कहते हैं कि हम ऐसे ही बन गए हैं वो झूठ या तो बोल रहे हैं या तो फिर उस टाइम का पैटर्न ही कुछ अलग होगा। आज का पैटर्न ऐसे लोगों को सपोर्ट नहीं कर रहा है। तो आप इस ख्वाब में मत रहिएगा कि किसी ने भी अगर बता दिया कि बस ये वीडियो देख लो, उसके बाद तुमने अगर यूपीएससी की कभी तैयारी नहीं की है तब भी तुम्हारी तैयारी इस दो महीने में हो जाएगी, झूठ है। प्रीलिम्स अगर आपका क्लियर किसी तरह हो जाए, जो कि बहुत मुश्किल है, बहुत ही मुश्किल है, मतलब नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, पर फिर भी अगर हो जाता है मेंस नहीं क्लियर कर पाओगे। उन बच्चों के लिए जिन्होंने आज तक पता ही नहीं कि पॉल कि ऑप्शनल क्या होता है, जीएस क्या होता है, उनके लिए बोल रही हूँ। जिन्होंने कम से कम दो बार तो रिवीजन किया है, एक बार पढ़ लिया और एक बार फिर से कर लिया, इस तरह से दो बार रिवीजन आज पहला पढ़ा और फिर उसका रिवीजन कर लिया, उनके लिए है। और ये वॉर मोड बार बार मैं इसलिए कह रही हूँ, ठीक है। तो दो से तीन दिन में आपको टेस्ट सीरीज़ लगानी होगी। तो एक दिन कल आपको पॉलिटी और मॉडर्न हिस्ट्री से शुरू करना है, हर दूसरे या तीसरे दिन उससे रिलेटेड एक टेस्ट सीरीज़ आपको लगानी ही लगानी है। ये टेस्ट सीरीज़ आप सेक्शन बेस्ड भी लगा सकते हैं और फुल लेंथ भी लगा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अनगिनत आपको वेबसाइट में फ्री क्वेश्चन बैंक मिल जाती है, एक बार उसको देख लीजिएगा, उत्कर्ष क्लासेस भी आपको प्रोवाइड करता है, ठीक है, उसको भी देख लीजिएगा। और फिर इसी में जैसे ही पहला दिन गुजरे, दूसरे तीसरे दिन से थर्ड डे से आपको इसमें सी सैट ऐड कर लेना है। सी सैट में अब अपने आप से प्रॉमिस कर लो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, अगर सी सैट अब तैयारी नहीं शुरू की तो कभी नहीं कर पाओगे। सी सैट के पी वाई क्यूज़ देखना ज़रूरी है, तो सी सैट के पी वाई क्यूज़ देख के देख लो कि कौन से हाई वैल्यू टॉपिक्स है। तुमको बस छाछठ नंबर ही लाना है इसमें, सारे अस्सी क्वेश्चन करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अस्सी में से इतने क्वेश्चन कर लो, मैथ्स के हाई वैल्यू टॉपिक्स देख के, इंग्लिश के हाई वैल्यू टॉपिक्स देख के इतना प्रैक्टिस कर लो, और हर दूसरे दिन सी सैट की प्रैक्टिस करो। मैं कहूँगी हर हर रोज़ मत करना, हर दूसरे दिन सी सैट की प्रैक्टिस करना अब शुरू कर दीजिए, और इसी के साथ पैरेलली चलेगा। एट टू ट्वेल्व आवर्स का आपको अपने लिए खुद से टाइम टेबल बनाना पड़ेगा। आठ से बारह घंटे, मतलब आठ घंटे मिनिमम, बारह घंटे मैक्सिमम। किसी को आठ या घंटे से ज़्यादा पढ़ने की आदत अगर नहीं है तो आठ घंटे तो आपको देने ही पड़ेंगे। इस टाइम वॉर मोड आ चुका है। और आपसे बार बार मैं इसलिए कह रही हूँ कि बीच बीच में आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी दस अप्रैल तक करनी होगी, क्योंकि क्या होगा, आपको मेंस के लिए फिर ज़्यादा टाइम नहीं देगा यूपीएससी। इस तरह का नहीं है कि दो तीन आंदोलन कर दिए और फिर उसके बाद जाके वहाँ पे मेंस की आगे हो गई डेट, ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि भाई वैकेंसी रहती है और वो बहुत यूपीएससी का बहुत अलग लेवल है, है ना। तो उस हिसाब से हमें अपने आप को तैयार रखना है। नहीं हुआ तो हो गया तो ठीक है, नहीं हुआ तो मेंस के लिए तो तैयार रहेंगे, ठीक है। तो ये आपको सात दिन के प्लान में पूरा कंप्लीट करना है, टॉपिक बाय टॉपिक। सब कुछ नहीं पढ़ने की ज़रूरत है। जैसे प्रेशर ग्रुप्स, प्रेशर ग्रुप्स तो पॉलिटी में पता नहीं कब से नहीं पूछा, तो वो भी देख लीजिएगा। कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो बिल्कुल भी नहीं पूछे जा रहे हैं, बस हाई वैल्यू टॉपिक्स। और ये भी आपको ध्यान रखना है कि शुरू से लेके अंत तक वर्ड्स नहीं पढ़ने हैं। रिवीजन कर रहे हो ना, तो रिवीजन में क्या होगा कि जो आपको पता है मेरे वीक टॉपिक्स हैं, जो आपने देखा है कि एक बार देख लो, अच्छा अच्छा ये मैं मुझे मैंने पढ़ा था मुझे याद नहीं आ रहा, उसको जल्दी से फटाक से पढ़ लो और फिर लगा लो उससे रिलेटेड थोड़े बहुत दस से बारह हर रोज़, दस से बारह छोटे छोटे M C Q, statement based M C Qs.
तो ये आपकी सात दिन का पूरा एक प्लानर है। इसमें आपको पैरेलली सी सैट करना है और हर दिन आपको इसमें आठ से बारह घंटे देने ही होंगे विदाउट एनी एनी थॉट कि कैसे होगा। एट टू ट्वेल्व आवर्स आपको पर डे देने होंगे। इस टाइम अगर आप सोच रहे हैं कि ब्रेक ले ले एक पूरे दिन का, तो नहीं हो सकता। किसी दिन अगर आप संडे को ब्रेक लेना चाहते हैं या कोई भी दिन आपने आप अगर आप चूज़ कर रहे हैं, उस दिन आप इस तरह ब्रेक ले सकते हैं। छः घंटे की स्टडी कर लीजिए और फिर बाकी टाइम थोड़ा सा ब्रेक अपने माइंड को आराम दे दीजिए। पर उस दिन आप ऐसा नहीं कर सकते कि पढ़ाई से बिल्कुल टच में नहीं है, पढ़ाई से आपको टच में रहना पड़ेगा। और इसी में क्या होगा, आपको पॉलिटी की स्टैंडर्ड बुक ख़त्म करनी होगी, मॉडर्न हिस्ट्री की एनसीईआरटी रिवीजन और स्टैंडर्ड बुक, इसी में टेस्ट सीरीज़ भी आपको करनी है। वो आप प्लान करिएगा क्योंकि हर बच्चा अलग होता है, तो मैं एकदम फुल फ्लेजेड ऐसा प्लान नहीं बना रही हूँ, बट मैं एक स्केलेटल स्ट्रक्चर बना रही हूँ, ठीक है। करंट अफेयर्स मंथली बेसिस पे भी कर सकते हैं, सब्जेक्ट बेसिस पे भी कर सकते हैं। इन सात दिन के अंदर जो भी पॉलिटी से रिलेटेड करंट अफेयर्स है, ठीक है, पॉलिटी प्लस मॉडर्न हिस्ट्री से रिलेटेड जो करंट अफेयर्स है पूरे एक साल का, ठीक है, रिलेटेड करंट अफेयर्स। अब ये रिलेटेड करंट अफेयर्स कहाँ से आएगा? ये रिलेटेड करंट अफेयर्स आएगा मार्च 2023 से लेके मार्च 2024 तक। बस इससे ऊपर का करंट मत करना, ठीक है, ये रिवीजन रहेगा आपका इतना। अब ये आपको डिसाइड करना है कि मार्च 2023 से करना है या उल्टा जाना है मार्च 2024 से। पर ये यहाँ पे इस सात दिन के स्पैन में आपको पॉलिटी से रिलेटेड और मॉडर्न हिस्ट्री से जो भी रिलेटेड करंट अफेयर्स नया आ रहा है मार्च 2023 से, वो भी आपको इसी टाइम स्पैन में ख़त्म करना है। तो इससे ना तो आपका करंट अफेयर्स पीछे छूटेगा पॉलिटी से संबंधित, ना मॉडर्न हिस्ट्री से। स्टैटिक इस तरह से डिवाइड हो गया। स्टैटिक उसकी टेस्ट सीरीज़ हफ्ते में मतलब तीन टेस्ट सीरीज़ हो गई आपकी, आप डिसाइड कर लीजिए कब करना है टेस्ट सीरीज़ आपको। उसके बाद आपको रिवीजन मोड के साथ सी सैट भी करना है। हर दूसरे दिन मैथ्स से रिलेटेड क्वेश्चंस, इंग्लिश से रिलेटेड क्वेश्चंस लगाने पड़ेंगे आपको, टॉपिक्स हाई वैल्यू देख लीजिएगा। और फिर आपको यहाँ पे करंट अफेयर्स उससे रिलेटेड भी करना है। उसके बाद आता है science and tech. Science and tech क्योंकि हाईली करंट अफेयर्स ओरिएंटेड है, साइंस एंड टेक में तो प्रॉपर विभाजन है बेटा। किस तरह से, एक तो तुम्हारा हो गया स्पेस रिलेटेड मिशंस, ये स्पेस से संबंधित जितने भी इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स मैं भी बता देती हूँ कौन कौन से। एक तो तुम्हारा हो गया सबसे पहला इसरो का, इसरो का अलग रखना। और ये मैं आपको बता रही हूँ कि अगर साइंस एंड टेक में सिर्फ और सिर्फ करंट भी साइंस एंड टेक से पढ़ ले, पढ़ के चले जाओगे ना, तुम्हारा साइंस एंड टेक का एक सवाल गलत नहीं होगा। इसकी कोई बुक नहीं आती है और ये पूरा अपने आप को करंट अफेयर्स के बेस पे लेके चलता है। तो चंद्रयान तो बिल्कुल ही पढ़ना है, हंड्रेड परसेंट पढ़ना है। चंद्रयान थ्री और चंद्रयान टू भी, और चंद्रयान वन का बेसिक डिटेल पता होना चाहिए, क्योंकि टू के सम, टू के इंफॉर्मेशन से ही थ्री जा रहा है, तो इस तरह आपको थोड़ा सा बैक डाइविंग करनी पड़ेगी। दूसरी चीज़ <clears throat> Gaganyaan, क्योंकि गगनयान क्या है, ये 2025 में लॉन्च हो रहा है, तो इससे संबंधित जानकारी आपको होनी चाहिए, ठीक। फिर उसके बाद भारत, भारत या भारतीय, भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन, इसके बारे में भी पता होना चाहिए। ये हमारा 2035 तक असेंबल होके पहुंच जाएगा ऑर्बिट में, स्पेस ऑर्बिट में। उसके बाद शुक्रयान से संबंधित है, बहुत जानकारियाँ आई हैं, 2031 में लॉन्च होगा इसको, इसको भी पढ़ना ज़रूरी है। फिर उसके बाद लूपेक्स मिशन, जो इंडिया का मिशन है जापान के साथ, चंद्रयान फोर की भी बात हो रही है, तो चंद्रयान फोर को भी पढ़ना ज़रूरी है। ये सैंपल रिटर्न मिशन होगा, यानी कि हम जाएंगे मून से सैंपल कलेक्ट करके आएंगे और फिर उसको भारत में स्टडी करेंगे। तो ये इसरो से रिलेटेड हो गया। इसके अलावा जो भी स्पेस मिशन, स्पेशली चांद से संबंधित, मून से संबंधित जितने मिशन हैं आपको आने चाहिए। ओडेसियस, स्लिम, उसके बाद कोई भी अगर private company, Odysseus private company का ही मून लैंडर है, तो 2003 में तीन बार सॉफ्ट लैंडिंग हुई है। एक तो हमने की चंद्रयान थ्री से, हम साउथ पोल पे गए, उसके बाद जापान ने स्लिम के द्वारा की और फिर ओडेसियस ने की। ओडेसियस प्राइवेट कंपनी द्वारा की गई है, इसीलिए इन तीनों के बारे में भी जानना ज़रूरी है। तो ये स्पेस रिलेटेड मिशंस हो गए। इसके अलावा जो भी स्पेस रिलेटेड इवेंट्स हैं, स्पेस रिलेटेड इवेंट्स मैं आपको बता देती हूँ क्या-क्या आ सकता है। ये हाई वैल्यू टॉपिक्स हैं। एक तो तुम्हारा पहला एस्टेरॉयड अपोफिस से क्वेश्चन आ सकता है, बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में था ये एस्टेरॉयड अपोफिस। इसके अलावा तुम्हारे फास्ट बर्स्ट रेडियो एमिशंस, ये कहाँ से आ रहे हैं, fast burst radio waves, noisy background waves, noisy background waves, hmm, super massive black hole, इससे भी पूछा जा सकता है साइग्नस वन से, super massive black होल्स, इससे पूछा जा सकता है। कोई भी मिशन अगर दो कंट्रीज़ के बीच में हो रहा है, प्लस सैटेलाइट्स कोई कंट्री अगर लॉन्च कर रही है तो इसके बारे में भी पूछा जा सकता है। तो ये तो स्पेस इसरो के मिशन है और साथ ही साथ स्पेस बेस्ड जो भी इवेंट्स हो रहे हैं उससे भी क्वेश्चन आ सकते हैं। फिर आता है इसी में साइंस एंड टेक के विभाजन में आ जाता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से संबंधित इतनी सारी चीज़ें, इतने ऐप्स अगर बहुत सारी कंट्रीज़ या कंपनी बना रही है तो इससे आपको क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जैसे सीमा आई है अभी, फिर बहुत सारे ऐप्स और आ रहे हैं, उससे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है। इंडिया का क्या डेवलपमेंट है, इंडियाज़ डेवलपमेंट ऐप में, या हमने कोई अगर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को इस्तेमाल करके कोई नई चीज़ की है वो। उसके बाद आपको डिफेंस से संबंधित क्वेश्चन बहुत देखने को मिल सकते हैं। पूरा science and technology, space, defence, artificial intelligence से रिलेटेड है। और फिर आखिरी में आप समझ सकते हैं health and drugs. Health and drugs मतलब कोई भी नया वायरस आया है, नया डिजीज़ आया है, उसके लिए हमने कोई मेडिसिन डेवलप की है, कोई वैक्सीनेशन डेवलप की है, तो वो भी आपको जाननी ज़रूरी है। तो डिजीज़ेस के बारे में भी जानना ज़रूरी है, वैक्सीनेशन के बारे में भी जानना ज़रूरी है, और साथ ही साथ आपको इसमें मेडिसिन्स के बारे में भी जानना ज़रूरी है, कोई कोलैबोरेशन हुआ है। डिजीज़ में बहुत सारी डिजीज़ जैसे कि कोविड नाइन्टीन पे आप क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हैं, कोविड नाइन्टीन से क्वेश्चन आ सकता है, या फिर ब्लैक ब्यूबोनिक प्लेग से क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि ये काफ़ी न्यूज़ में रहा है। न्यू वैक्सीन्स, मलेरिया, डेंगू या डेंगी जिसको इंग्लिश में कहते हैं, सर्विकल कैंसर बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था, इससे क्वेश्चन आ सकता है कि कोई अगर वैक्सीन है कि नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हैं जहाँ पे आपको क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, यहाँ हो गया साइंस एंड टेक जो कि कम्प्लीटली डिपेंड कर रहा है, किस पे डिपेंड कर रहा है, करंट अफेयर्स पे। फिर अगर मैं बात करूँ ज्योग्राफी की, तो ज्योग्राफी ये आपको जो प्लानर मैंने दिया है साइंस एंड टेक का, इस प्लानर में आप एक्स्ट्रा भी ऐड करेंगे। और ये जैसे कि मैंने बोला पूरा करंट अफेयर्स से संबंधित है। इसमें आपको बस सिर्फ और सिर्फ ज़्यादा नहीं, चार दिन ही देने हैं। चार से पाँच दिन में साइंस एंड टेक ख़त्म हो जाना चाहिए, फोर टू फाइव डेज़। और इसी फोर टू फाइव डेज़ में आपको पता है और क्या करना है, फोर टू फाइव डेज़ में आपको अगेन यहाँ full length test, test series लगाते रहना पड़ेगा। जब तक टेस्ट सीरीज़ नहीं लगाओगे तब तक काम नहीं करोगे। इसमें ऐड करना पड़ेगा टेस्ट सीरीज़, ऐड करना पड़ेगा सी सैट। यहाँ पे बस तुम टेस्ट सीरीज़ और सी सैट पे ध्यान दोगे और चार से पाँच दिन में टेस्ट सीरीज़, सी सैट।
और साइंस एंड टेक तुम्हारा कंप्लीट तुम्हें करना होगा। चार से पाँच दिन से ज़्यादा नहीं लोगे, इससे अतिरिक्त नहीं लोगे। तो वहाँ सात दिन लिए थे तुमने, अब यहाँ पे तुमने क्या किया, चार से पाँच दिन और ले लिए, तो कितने हो गए, बारह, ग्यारह से बारह दिन हो गए, ठीक है। अब सत्तर दिन में से बारह दिन तुम माइनस करते चले जाओ, उसके बाद तुम उठाओगे ज्योग्राफी। ज्योग्राफी के साथ एक सब्जेक्ट जो तुम्हें हमेशा साथ में ही पढ़ना होगा वो है एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी। इस तरह से ना क्या होता है कि माइंड में लिंक बनने लगता है, तो ज्योग्राफी के साथ एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी, और इसी एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी की बदौलत तुम आगे बढ़ जाओगे लाइफ में, क्योंकि क्या है ना कि आज बहुत इसका वेटेज हो गया है। तो ज्योग्राफी में भी क्या करना है, एनसीईआरटी तो अगर नहीं पढ़ी है जिन बच्चों ने, भगवान ही मालिक है, क्योंकि एनसीईआरटी पे बहुत मैंने लोगों को इग्नोरेंस करते हुए देखा है, उसके बाद फेलियर की तरफ जाते देखा है। तो जो लोग सोचते हैं कि एनसीईआरटी नहीं पढ़ी है और यूपीएससी कवर हो जाएगा, आराम से चले जाओगे, भाई केक वॉक नहीं है UPSC, gone are the days जब आप एनसीईआरटी को इग्नोर कर सकते थे, आज का टाइम नहीं है। मैंने लोगों को दो तीन अटेम्प्ट खोते हुए देखा है क्योंकि उन्हें लगा कि एनसीईआरटी पढ़ने की ज़रूरत ही क्या है। तो एनसीईआरटी पढ़ना ज़रूरी है। स्पेसिफिकली अगर हम बात करें इलेवेंथ ट्वेल्थ की एनसीईआरटी, ये तो अगर नहीं पढ़ी है तो अभी भी वक्त है, पढ़ लो, प्लीज़ पढ़ लो, क्योंकि इसको पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट थोड़े भारी सब्जेक्ट्स हैं, तो इसके लिए मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा आठ दिन दूंगी, इससे ज़्यादा नहीं दूंगी। आठ से नौ दिन, एट टू नाइन डेज बस। और इसमें आपको ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी से संबंधित करंट अफेयर्स भी पढ़ने हैं, ठीक है। इसमें स्टैंडर्ड बुक जो तुमने पढ़ी है वो भी रिवीजन हो जाना चाहिए। अगेन यहाँ पे सेम चीज़ आपको याद, याद रखनी है कि यहाँ पे आपको उसी दिमाग से चलना है कि पॉलिटी मैंने कैसे पढ़ी थी, टॉपिक वाइज पढ़ी थी, यहाँ पे भी आपको टॉपिक वाइज चीज़ें ही ले जानी है, ठीक है, ये ध्यान देना। दूसरी चीज़ आपको ये याद रखनी है कि यहीं पे आपको करंट अफेयर्स भी ऐड करना है। अब तुम सोच रहे होगे कि करंट अफेयर्स यहाँ किस प्रकार से ऐड हो सकते हैं। देखो क्लाइमेटोलॉजी में जो एल नीनो वाला टॉपिक है वो बार बार आ रहा है। एग्जाम्पल मैं दे रही हूँ, जैसे क्लाइमेटोलॉजी की बात कर लो, ठीक, क्लाइमेटोलॉजी में क्या हो रहा है, बार बार एल नीनो और इंडियन ओशन डायपोल की बात हो रही है और ला नीना की बात हो रही है, तो ये वहाँ चली जाएगी। फिर क्लाइमेट चेंज तो बहुत बड़ा पार्ट है, है ना, क्लाइमेट चेंज ज्योग्राफी का भी बहुत बड़ा पार्ट है, एनवायरनमेंट का भी बहुत बड़ा पार्ट है, तो यहाँ पे क्लाइमेट चेंज संबंधित चीज़ें भी आपको याद रखनी होंगी। तो इसमें आपको स्टैंडर्ड बुक्स, एनसीईआरटी स्पेसिफिकली ट्वेल्थ और इलेवेंथ के एनसीईआरटी रिवीजन करनी है।
इससे संबंधित एक साल के जितने करंट अफेयर्स हैं इसी आठ से नौ दिन में आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। एग्जाम्पल मैंने दे दिया कि किस तरह से आपको इसमें मिल जाएंगे current affairs. El Nino, La Nina, उसके बाद बहुत सारी इन्वायरमेंट से, इन्वायरमेंट भी क्या है, इन्वायरमेंट तो पूरा का पूरा ही करंट अफेयर्स बेस्ड है। तो इन्वायरमेंट में बेसिक्स तो आपको याद करने ही होंगे, बेसिक्स ठीक से पढ़ने ही होंगे। जैसे कभी-कभी होता है बच्चों को ना, क्या होता है कि उनको इन से, सिंपल डेफिनेशन भी नहीं याद होती है, तो सिंपल डेफिनेशन आपको याद रखनी होंगी। इन्वायरमेंट क्या है, इकोलॉजी क्या है, मैं यहाँ लिख देती हूँ एक बार रिवीजन के ध्यान से। इन्वायरमेंट, इकोलॉजी क्या है, इकोसिस्टम क्या है, इकोसिस्टम से भी संबंधित क्वेश्चंस आते हैं ना आपके। अब इकोसिस्टम में टाइप्स ऑफ इकोसिस्टम क्या है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हम्म, इकोसिस्टम इकोसिस्टम में किस किस प्रकार से बायो बायोटिक इंटरैक्शन होता है। बायोटिक इंटरैक्शन यानी कि इसमें आ जाता है आपका सहभोजिता, सहजीविता, कमेंसलिज्म, अमेंसलिज्म, सिम्ब, फिर उसके बाद म्यूचुअलिज्म, पैरासिटिज्म, ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं। फिर उसमें आपको ऐड कर देनी है साइकिल्स ऑफ कार्बन, ये बेसिक्स हैं, नाइट्रोजन, फिर सल्फर और फास्फोरस। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ये तो बेसिक है। बड़ा टॉपिक खुद में ही क्या है, क्लाइमेट चेंज, और पूरा का पूरा क्लाइमेट चेंज पोल्यूशन के आसपास घूम रहा है। तो यहाँ पे इन्वायरमेंट में स्पेसिफिकली अगर मैं आपको पिन पॉइंट करूँ कि इन्वायरमेंट में आपको बताना होगा, तो इन्वायरमेंट में बेटा देखो क्लाइमेट चेंज अपने में खुद ही एक बड़ा सब्जेक्ट बन चुका है। तो क्लाइमेट चेंज में क्या-क्या आपको जानना है, what is this, ये होता ही क्या है, what is this, ठीक, what causes this, किस वजह से होता है। अब what causes this में क्या-क्या आ सकता है, आपका पोल्यूशन का भाग आ सकता है। इसमें air pollution, water pollution, soil pollution, noise pollution, और फिर आ जाता है आपका radio active pollution, thermal pollution, ये सारी चीज़ें। तो ये आपको जाननी ज़रूरी है, ये सब क्या है, इनसे बहुत सारे क्वेश्चंस बना सकता है। मतलब इसमें कौन सी गैसेस हैं, कौन से केमिकल्स हैं, किस प्रकार की यहाँ पे इफ़ेक्ट हो रहे हैं, इससे रिलेटेड सब कुछ आपको पता होना चाहिए। उसके बाद आपको जानना चाहिए कि भारत और अन्य देश इसके लिए क्या कर रहे हैं। स्पेसिफिकली अगर हम बात करें कि what is India doing, India and world strategies, अब इस स्ट्रैटेजी में क्या क्या आ जाता है? इस स्ट्रैटेजी में आ जाती है अगर हमने कोई नई ट्रीटी साइन की है या पुरानी ट्रीटी है उसको अपडेट किया है, या बेसिकली कौन सी कंट्रीज़ अच्छा कर रही हैं, कौन सी कंट्री ख़राब कर रही हैं, रिन्यूएबल एनर्जी के लिए हम क्या कर रहे हैं, भारत ने क्या क्या गोल्स बनाए हैं अपने लिए, ये सारी चीज़ें इन्वायरमेंट का पार्ट है। इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पेरिस अग्रीमेंट और सी ओ पी ट्वेंटी एट से ज़रूर इस बार क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, तो पेरिस अग्रीमेंट ज़रूर से देख लेना, पेरिस अग्रीमेंट और सी ओ पी ट्वेंटी एट, इससे क्वेश्चन आएगा। फिर उसके बाद एडिशन में मैं अगर आपको बता दूं, क्योंकि भारत बहुत अच्छा कर रहा है अपनी स्पीसीज़ को सेव करने में, तो प्रोजेक्ट डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट्स होते हैं, project elephant, tiger etcetera etcetera. तो प्रोजेक्ट फॉर एनिमल्स देख लेना कौन कौन से प्रोजेक्ट्स अच्छा कर रहे हैं। कोई नई स्पीसीज़ अगर आ रही है तो उसको हम कैसे करंट से जोड़ के निकालेंगे वो भी देखना पड़ेगा आपको। फिर उसके बाद अगर हमने नए अभी एट्टी प्लस रैम, एट्टी प्लस क्या एट्टी रैमसार साइट्स हो गए हैं भारत के पास, तो जो 80 रैमसार साइट्स हैं उनके बारे में जो नए रैमसार साइट्स ऐड हुए हैं वो जानने ज़रूरी हैं। फिर हमने अगर कोई भी अपडेट की है अपनी खुद की ट्रीटी, अपना खुद का वादा, जैसे कि हम अब नेट ज़ीरो बनना चाह रहे हैं 2070 तक, तो नेट ज़ीरो क्या होता है और कार्बन एमिशन से, न्यू-, कार्बन न्यूट्रलिटी से कैसे अलग है, ये सारी चीज़ें भी आपको जाननी पड़ेगी। तो इन्वायरमेंट में तो पूरा का पूरा भार ही क्लाइमेट चेंज द्वारा उठाया गया है। नई ट्रीटीज़ कुछ भी आ रही हैं वो देखना है, पुरानी ट्रीटीज़ में कुछ अपडेट हो रहा है वो देखना है, रिन्यूएबल एनर्जी के लिए भारत क्या कर रहा है, ये सारी चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी। उसके बाद हम बात करें अगर ज्योग्राफी इन्वायरमेंट हो गया, साइंस एंड टेक्नोलॉजी हो गया, इकोनॉमी और इंटरनेशनल रिलेशंस। अब इकोनॉमी एज अ सब्जेक्ट मैं आपको दे रही हूँ इंटरनेशनल रिलेशंस के साथ ही। तो इकोनॉमी जैसे ही कंप्लीट करने की सोचोगे, शुरू करने की सोचोगे, आपको एक और सब्जेक्ट उठाना पड़ेगा, इंटरनेशनल रिलेशंस। अब यहाँ पे मैंने इंटरनेशनल रिलेशंस को क्यों जोड़ा, क्योंकि मैं आपको सच बात बताऊँ तो इकोनॉमी बहुत भारी तरह से इंटरनेशनल रिलेशन से अब जुड़ चुकी है। जब से हमारी कंट्री ग्लोबलाइज हुई है तब से हम खुद अकेले तो चल नहीं रहे हैं ना, हम दूसरी कंट्री पे भी डिपेंडेंट हैं कि हमारी वित्तीय स्थिति कैसी है, हम दूसरी कंट्री पे भी डिपेंडेंट है बेटा। अगर ट्रेड की बात करें, अगर हम बात करें ग्लोबल ऑयल प्राइसेस की, तो ये सारी चीज़ें अब एनर्जी, अ, इकोनॉमी से रिलेट हो चुकी हैं। तो इकोनॉमी और इंटरनेशनल रिलेशंस के लिए आपको बस और बस मैं सिक्स टू सेवन डेज़ का टाइम दे रही हूँ, ठीक। और इसमें मैं जो ब्रेक एक्सपेक्ट कर रही हूँ आपसे, एक दिन का लेंगे पर पूरे दिन का नहीं लोगे, छः घंटे का ब्रेक होगा आपका, या एज इन जहाँ आप आठ से बारह घंटे पढ़ रहे थे वहाँ आप सिर्फ छः घंटे पढ़ोगे। और बस आप मुझे इतना करके दिखा दीजिए, आपके हाथ में होगा ये एग्ज़ाम, मैं आपसे प्रॉमिस करती हूँ, ठीक है। जितने भी सब्जेक्ट्स मैंने बताए हैं उनके करंट अफेयर्स आपको साथ में लेके चलना है, चाहे ये हो चाहे ये हो, इन सब के करंट अफेयर्स आपको साथ में लेके चलना है। कुछ सब्जेक्ट हैं वो तो पूरे के पूरे ही करंट ओरिएंटेड हैं, इवन इकोनॉमी भी अब पूरी तरह से करंट ओरिएंटेड हो रहा है। तो इसमें आपको बेसिकली क्या जाननी है कि इंडियन इकोनॉमी के बारे में जानना है सबसे पहले। तो इंडियन इकोनॉमी के लिए आपको सबसे पहले एनसीईआरटीज़ की तरफ मुँह करना पड़ेगा, एनसीईआरटी की तरफ देखना ज़रूरी है। एनसीईआरटी नहीं देखोगे तो इंडियन इकोनॉमी नहीं हो पाएगी। अगर रिवीजन करना है तो अब टाइम है, कर लो, ठीक है। उसके बाद ये जानना है कि हमारा बैंकिंग सेक्टर क्योंकि इस समय बहुत प्रभावित है, बैंकिंग सेक्टर, ठीक है। उसके बाद डिजिटल इनिशिएटिव अगर कुछ लिया जा रहा है तो ये भी आपको देखना पड़ेगा। डिजिटल इनिशिएटिव तो वैसे साइंस एंड टेक्नोलॉजी का पार्ट है, पर इसमें भी कुछ लिया जा रहा है तो देख लेना। उसके बाद आरबीआई से संबंधित काफ़ी क्वेश्चंस आ सकते हैं तो ये भी देखना है। आरबीआई के बाद मॉनेटरी पॉलिसी, मॉनेटरी पॉलिसी क्या हो रही है, उसके साथ साथ फिस्कल पॉलिसी क्या चल रही है हमारी, रेपो रेट वगैरह एटसेट्रा एटसेट्रा, ये सब इसी में आ जाते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर हम ट्रेड बात करें तो ट्रेड रिलेशंस कैसे हैं, trading and FTAs, free trade agreement, ये सारे भी इंडियन इकोनॉमी के ही पार्ट हैं। और इसमें भी आपको इकोनॉमी में बेसिक्स पता होना चाहिए, जैसे सीआरआर क्या है, फिर उसके बाद आपको पता होना चाहिए कि स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो क्या है, बैंकिंग इंडस्ट्री किस तरह से हमारी बनी हुई है, किस तरह से रिफॉर्म हो सकती है, इससे संबंधित करंट अफेयर्स भी देखने ज़रूरी हैं। और ये आपको इन्हीं से छः से सात दिन के भीतर करना होगा। दूसरी चीज़ मैं आपको बता चुकी हूँ कि आपको टेस्ट हर दूसरे से तीसरे दिन लगाना है और सी सैट जो है वो भी हर दूसरे दिन आपको प्रैक्टिस करना है, हर दूसरे दिन, ठीक है। तो ये करते करते आपके छः से सात दिन आराम से निकल जाएंगे। आपको खुद के लिए टाइम अगर चाहिए तो बस एक्सरसाइज के लिए निकाल लेना सुबह, आधे घंटे की एक्सरसाइज भी ज़रूरी है, क्योंकि अगर हेल्दी ही नहीं रहोगे तो पढ़ने का मन नहीं करेगा। दूसरी चीज़ ये ध्यान देना है कि पढ़ाई को बर्डन लेके नहीं चलना है। भले ही आपको ये लग रहा है कि बहुत बड़ा कुछ बता रही हूँ, ये सच बताऊँ तो मेहनत के ऊपर है आपकी। मेहनत कर लेंगे तो ईजिली पेपर क्रैक हो जाएगा, और पेपर बहुत जल्दी क्रैक होता है उन लोगों का जिनको जिनके पास सही स्ट्रैटेजी हो, ठीक है। तो इस तरह से अपने आप को स्ट्रैटेजाइज करते रहना। इंटरनेशनल रिलेशंस में क्या-क्या पढ़ना ज़रूरी है, देखो international relation as a subject बहुत इंटरेस्टिंग है, पर अभी भी हम वॉर के आसपास ही घूम रहे हैं। तो जो रशिया यूक्रेन वॉर चल रहा है उसके बारे में तो जानना ही पड़ेगा आपको। रशिया यूक्रेन वॉर जब तक नहीं रुकेगी तब तक नहीं समझ में आएगा कि किस तरह से इंटरनेशनल रिलेशंस को ले जाएं। इससे संबंधित नेटो के बारे में, नेटो World Trade Organization, World Health Organization, United Nations Security Council. क्यों? क्योंकि इसकी बहुत सारी कंट्रीज रिफॉर्म मांग रही हैं। जी ट्वेंटी, हम्म, जी ट्वेंटी के बाद अफ्रीकन यूनियन, क्योंकि भारत की प्रेसिडेंसी में अफ्रीकन यूनियन एक पार्ट बना है जी ट्वेंटी का। उसके बाद जी ट्वेंटी में बहुत मैं एम्फेसाइज करना चाहूँगी क्योंकि ये हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट है जी ट्वेंटी की, आ, क्योंकि जी ट्वेंटी का हमने प्रेसिडेंसी सक्सेसफुली कंप्लीट किया है, तो जी ट्वेंटी के बारे में आपको पता होना चाहिए। इसके बाद में हमें जी फोर के बारे में पता होना चाहिए, कॉफ़ी क्लब के बारे में पता होना चाहिए, शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पता होना चाहिए। ओके, तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। फिर आता है वॉर के साथ अगर मैं बात करूँ तो Israel Hamas war. Israel Hamas war तो ख़त्म नहीं हो रही है, पर आपका सिलेबस ज़रूर बढ़ा रही है। तो इज़राइल हमास वॉर में, और ये आपको ध्यान देना है, जितनी चीज़ें मैंने बताई हैं ये मैप के साथ साथ चलेगी, ऑर्गेनाइजेशंस को छोड़ के मैप देखते रहना। जो भी जगह मैप से संबंधित अगर बहुत ज़्यादा न्यूज़ में अकर कर रही है, तीन से चार क्वेश्चन मैप बेस्ड उसमें आएंगे ही आएंगे, क्योंकि ऐसा हुआ है पिछले साल भी और उसके पिछले साल भी। और अब तो एलिमिनेशन मेथड वेथड कुछ नहीं लगता है, तो अपनी स्ट्रॉन्ग प्रिपरेशन करके जाना। एलिमिनेशन मेथड को यूपीएससी ने एलिमिनेट कर दिया है। हाँ, ये रामबाण इलाज तो नहीं है, क्योंकि कभी-कभी तुक्के से भी वन ओनली टू ओनली सही हो जा रहा है, फिर भी this is the least they can do, है ना। एकदम परफेक्ट मेथडोलॉजी अभी तक नहीं बना पाए हैं, पर फिर भी अपने आप को प्रिपेयर करके जाना ऐसे क्वेश्चंस के लिए, ठीक है। इजराइल हमास की वॉर में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है मैप, क्योंकि यहाँ पे भूमध्य सागर, मेडिटेरेनियन सी, उसके आसपास की जो कंट्रीज़ हैं जैसे कि लेबनान, सीरिया, जॉर्डन, इनसे क्वेश्चन ज़रूर बनेगा। तो मैप यहाँ का ज़रूरी है देखना। दूसरी चीज़ अगर मैं आपको इंटरनेशनल रिलेशंस में बताऊं तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा ज़रूरी है पोर्ट्स। पोर्ट्स आजकल बहुत न्यूज़ में आए हैं, तो पोर्ट्स का मैप ज़रूर देख लेना। साथ ही साथ India Middle East Europe economic corridor बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है पोर्ट्स की वजह से, तो इनका भी जानना हमें ज़रूरी है। और ये सात से आठ दिन के भीतर होगा। तो अब क्या हो गया, हमारे पास कितने दिन हो गए, हमारे पास हो गए इधर के सात दिन, ठीक है, फिर हो गए चार से पाँच दिन यानी बारह दिन, फिर उसके बाद आपके हो गए आठ से नौ दिन, मतलब समझ लो तेईस से चौबीस दिन, फिर उसके बाद हो गए आपके इधर आ, समझ लीजिए छः से सात दिन, चौबीस दिन, तीस से चालीस दिन। मैं आपको तीस से चालीस दिन का अभी भी मोटा मोटा बफर दे रही हूँ पढ़ने के लिए। अब लास्ट में आपको क्या करना है, लास्ट में आपको ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है। ओवर कॉन्फिडेंट जो हुआ वो गया। अब यहाँ पे आपको कंटिन्यूअसली जो रिवीजन स्ट्रैटेजी है वो तो रखनी ही है, एक दो बार आपको क्या करना है, देख लेना है कि पॉलिटी मैंने जो पढ़ा था वहाँ कुछ छूट तो नहीं रहा, स्वीप अप करते रहिएगा, ठीक है। दूसरी चीज़, आपको अब एवरी सेकेंड डे या एवरी डे भी कोशिश करिए, लास्ट के ट्वेंटी डेज आपको सिर्फ और सिर्फ मात, बात मानिएगा मेरी, पूरी की पूरी तरह आपको टेस्ट सीरीज़ पर निर्भर हो जाना है। जब टेस्ट सीरीज़ पर निर्भर हो जाएंगे और टेस्ट सीरीज़ को रिवाइज़ करेंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा कि इस टॉपिक में मैं कमज़ोर हूँ, वापस जाते हैं टॉपिक जल्दी से मजबूत करके आ जाते हैं। और जितना टेस्ट सीरीज़ आप लगाएंगे, समझिए टॉपर्स का रामबाण इलाज है टेस्ट सीरीज़ आखिरी के लिए। तो टेस्ट सीरीज़ जितनी लगाएंगे उससे ज़्यादा बिल्कुल आपको ये समझना है कि उस, उत, उससे ज़्यादा उतना ही आपको फ़ायदा मिलेगा। अब मैं आपके लिए एक और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ लेके आई हूँ। देखो होली तो चल ही रही है, पर हम आपके लिए नए रंग लेके आए हैं। होली चल रही है मतलब शुरू होने वाली है, अब तो एंजॉयमेंट का टाइम शुरू होने वाला है। नाइन्टी परसेंट तक का ऑफ हम आपके लिए लेके आए हैं। यूपीएससी UTKARSH सिर्फ यूपीएससी के लिए नहीं, बाकी जितने भी कोर्सेज आपको हम ऑनलाइन मोड में दे रहे हैं और live from foundation course specifically जो हम दे रहे हैं, ये जो फाउंडेशन क्लासरूम की बात कर रही हूँ, ये हमारा जल्द ही शुरू होने वाला है। और जो भी बच्चे चाहते हैं कि क्लासरूम जैसा हमको एक माहौल मिले तो वो आपको मिल जाएगा। ये आपको नाइन्टी परसेंट तक के डिस्काउंट पे मिल रहा है और इसमें एक्स्ट्रा तीन महीने की वैलिडिटी भी रहेगी, यानी कि आपको जो कोर्सेज़ हम देंगे वो तीन महीने जब डेट आपकी ख़त्म हो जाएगी कोर्स की, उसके बाद तीन महीने की अतिरिक्त आपकी वैलिडिटी भी रहेगी, ताकि जब भी आप चाहें बिना किसी झिझक के वापस से देख सकें किन्हीं टीचर ने अगर क्या पढ़ा है, आपको फिर से रिवीजन करने की ज़रूरत है कि नहीं। तो इसी के साथ very very happy Holi to you and I hope आज का प्लान आपको हेल्प करे, आपकी और मदद करे। Thank you so much.